हमारा देश तो हिंदू मुसलमान से चलता था भाई, सेकुलरिज्म था। जब अंग्रेज से लड़ने में हिंदू और मुसलमान दोनों ने बराबरी से हक जमाया, तो मुझे एक बात बताइए, जिन्ना को इस देश का प्रधानमंत्री क्यों नहीं बनने दिया? अगर जिन्ना इस देश का प्रधानमंत्री बनता तो कम से कम पाकिस्तान तो नहीं ना बनता, हमारा भारत का एक और अंग तो नहीं टूटता। असली हिंदू मुसलमान तो इन कांग्रेसियों ने किया है। आज को एक मर्द है जो कि सामने से चीख के कहते हैं कि हाँ हम शपथ लेते हैं, उनका पूर्ण रूप से समर्थन है। हाथ में रुद्राक्ष है, हम खुद बोल रहे हैं हम हिन्दू राष्ट्र का शपथ लेते हैं और आजीवन हम देख के ही रहेंगे और बिना देखे तो मरने नहीं वाले हैं। वो सिर्फ अकेले नहीं बल्कि हमारे जैसी बहुत सारी लड़कियां तैयार है, और नहीं है तो मैं तैयार करूंगी। हिन्दू राष्ट्र के लिए बलिदान देना पड़े तो मंजूर है, लेकिन देंगे और उनके समर्थन में है।
Suresh Chavhanke के ऊपर दबाव बनाने के लिए तमाम जो लोग हैं वो काम कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि वो नफरती जो है वो पत्रकार हैं और नफरती चैनल चलाते हैं, इस चैनल को बंद होना चाहिए, Suresh Chavhanke को जेल जाना चाहिए। पर वाकई में लोग जो हैं वो क्या सोचते हैं उनके बारे में आपको ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट दिखा रहे हैं, आप हमारे साथ बने रहिए। खुशबू जी, O News हिंदी चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
खुशबू जी, बताइएगा कि क्या आपको लगता है कि Suresh Chavhanke एक नफरती पत्रकार हैं और उनको जेल जाना चाहिए हिन्दू राष्ट्र की शपथ लेने की वजह से?
भेज के तो देखिए जरा, हमारे हिंदू पत्रकार सबसे पहले तो उठने की कोई हिम्मत नहीं करता था, ठीक है। आज को एक मर्द है जो कि सामने से चीख के कहते हैं कि हाँ हम शपथ लेते हैं, सपोर्ट हम कर रहे हैं, समर्थन हम, हाथ में रुद्राक्ष है, हम खुद बोल रहे हैं हम हिन्दू राष्ट्र का शपथ लेते हैं और आजीवन हम देख के ही रहेंगे और बिना देखे तो मरने नहीं वाले हैं। बिगाड़ लो जिसको जो बिगाड़ना है। और रही बात उनको समर्थन करने की, तो मुझे गर्व है, गर्व है अपने देश के उन वीर पुरुषों पुरुष पे जिन्होंने हिन्दू राष्ट्र अखंड भारत का सपना देखा था और उसको सहेज के रखने वाले कुछ ऐसे पत्रकार अगर हम लोगों के बीच आ रहे हैं तो उनका पूर्ण रूप से समर्थन है। उसके लिए शीश कटाना पड़े तो मंजूर है, हिन्दू राष्ट्र के लिए बलिदान देना पड़े तो मंजूर है, लेकिन देंगे और उनके समर्थन में है। और नफरती, क्या बोल रहे हैं आप, नफरती पत्रकार, एक चैनल का नाम है जी, जी इस्लाम, बंद करवाइए जरा उस चैनल को, उसमें पूरा उर्दू बात हो रहा है। उर्दू क्या जरूरत है हमारे देश में? ये हिन्दू राष्ट्र है भाई, अभी से बोल रहे हैं ये हिन्दू राष्ट्र है।
अरे सेकुलर है, हिन्दू राष्ट्र कैसे है?
नहीं नहीं नहीं, हिन्दू राष्ट्र क्या सेकुलर? वो सेकुलरिज्म जो दो बजे आतंकवादी के लिए कोर्ट खुल खुल जाता है, वैसा सेकुलरिज्म, वो सेकुलरिज्म जो हमारे देश में ऐसे महान महान पुरुष को भूल गया है, लाल बहादुर शास्त्री मुखर्जी, जिनके बलिदानों को आज लोग भूल गए और ऐसे ऐसे लोगों को महान बता दिया गया है, महामंडित करके बता दिया गया है, जिसका कोई अस्तित्व ही नहीं। कोई सेकुलरिज्म नहीं चलेगा। जितने दिन हमें सोना था सो गए और हमें गर्व है आप जैसे पत्रकारों पे, कम से कम आप हमसे सवाल तो कर रहे हैं, वरना इससे पहले करता कौन? एक कोई बोलता वो फिर मर जाता, ऐसा समर्थन भी नहीं मिलता। आज पूर्ण रूप से एक पत्रकार होने के साथ आप समर्थन के लिए बोल रहे हैं, हम खुद एक प्रवक्ता होने के साथ उनके समर्थन के लिए बोल रहे हैं, हिन्दू राष्ट्र के लिए बोल रहे हैं। इससे बड़ा गर्व और हिन्दू राष्ट्र के और बन, बनने की और क्या बात होगी।
Suresh Chavhanke जी कहते हैं कि ये सुरेश हिन्दू राष्ट्र का कॉन्सेप्ट सिर्फ मेरा नहीं है, शिवाजी महाराज के समय से ये आवाज़ उठती आई है, लगातार शपथ लेते आए हैं।
जी
हमारा इतिहास हमें दोहराने से कोई नहीं रोक सकता, चाहे फांसी चढ़ा दो, हिन्दू राष्ट्र था, हिन्दू राष्ट्र रहेगा। आप भी ऐसा मानते हैं?
बिल्कुल, लेकिन फांसी चढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि भगत सिंह भी यही सोच के फांसी पे चढ़े थे क्योंकि मेरे मरने के बाद हर घर से भगत सिंह पैदा होगा। हुआ क्या? नहीं। सुरेश चौहान जी, आपको मरने की जरूरत नहीं, स्त्रियां भी हैं आपके, आपके साथ, वो शेरनियां भी हिंदू की, हिंदू शेरनियां भी खड़ी हैं जो पूर्ण रूप से आपका समर्थन करती है। याद रखिएगा, जब कोई भी पुरुष युद्ध लड़ने के लिए युद्ध भूमि में जाता था तो उसको तिलक करने वाली और कोई नहीं बल्कि हमारे देश की वो वीरांगना रहती थी। आज वो सिर्फ अकेले नहीं बल्कि हमारे जैसी बहुत सारी लड़कियां तैयार है, और नहीं है तो मैं तैयार करूंगी, इसके लिए तनिक भी चिंता ना करें।
वो कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट और तमाम जो ऐसे लोग हैं लेफ्ट के वामपंथी, वो कहते हैं कि जानबूझ करके कुछ चैनल नफरती मीडिया हैं और नफरत फैला रहे हैं, हिंदू मुसलमान पूरे दिन करते हैं, इन चैनलों को ऑफलाइन कर देना चाहिए, बंद कर देना चाहिए।
सबसे पहले गांधी जी के नाम को ऑफलाइन कर दो, क्योंकि मेन हिंदू मुसलमान तो वही नहीं, उसी ने करवाया है। अब मैं बता रही हूँ, अब पता है कुछ दिन में मुझे देशद्रोही भी बोल दिया जाएगा। सुनिए, हमारा देश तो हिंदू मुसलमान से चलता था भाई, सेकुलरिज्म था। जब अंग्रेज से लड़ने में हिंदू और मुसलमान दोनों ने बराबरी से हक जमाया, तो मुझे एक बात बताइए, जिन्ना को इस देश का प्रधानमंत्री क्यों नहीं बनने दिया? अगर जिन्ना इस देश का प्रधानमंत्री बनता तो कम से कम पाकिस्तान तो नहीं ना बनता, हमारा भारत का एक और अंग तो नहीं टूटता। असली हिंदू मुसलमान तो इन कांग्रेसियों ने किया है। हमारे देश को तोड़ने के बाद आज ये बात कर रहे हैं, आज हम अपने हक का बात कर रहे हैं, हम अपने उसी भगवत गीता को पढ़ के अपने हक के लिए लड़ेंगे जिस हक के लिए पांडवों ने लड़ा था। आज हम लड़ेंगे, और अगर नहीं लड़ेंगे तो याद रखिएगा अगले पुस्त को ना आप अपना चेहरा दिखा पाइएगा, ना इस देश का कोई हिंदू समाज अपना स्वयं का चेहरा दिखा पाएगा। रांची की घटना है जहां पे एक ऋचा नाम था शायद उस लड़की का, ऋचा ने एक बयान दिया था, कुरान के खिलाफ नहीं दिया था, कुरान में जो लिखा था उसी को कहा था। उसके बाद उस पर केस हो गया, मानहानि का केस, बहुत सारे केस। उसके बाद कोर्ट का ऑर्डर आया कि आप माफी मांगिए। चलो ठीक है भाई, लड़की थी, जीवन बर्बाद नहीं होना था, उसने माफी मांग लिया कि भाई हमारे देश के सच्चे पक्के मुसलमान हमें माफ कर दो, माफ कर दिया। उसके बाद क्या हो गया, कोर्ट ये बोल रहा है कि आपको पांच कुरान बांटना होगा।
अच्छा,
याद है ना आपको वो मामला, पांच कुरान बांटना होगा। ये कौन सा संविधान में लिखा है? संविधान में कहीं लिखा है? यही चीज हुआ था, पत्रकार ने उस वक्त पूछा कि जो कोर्ट का आदेश है वो लिखित में दे, जरूर बांटेंगे, लेकिन नहीं मिला। बस याद रखिएगा, जो सच्चाई है आप बस उस पर टिके रहिए। आपको संविधान के बारे में नॉलेज होना चाहिए, आपके देश, अपने देश के कानून के बारे में पता होना चाहिए, ग्रंथ के बारे में पता होना चाहिए, आपका कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता है।
Suresh Chavhanke की गिरफ्तारी के लोग जो को लेकर के लोग, बहुत सारे लोग खुशियां मना रहे हैं, सोच रहे हैं कि वो गिरफ्तार हो जाएंगे, ऐसे मंसूबे पाले हुए हैं, कभी उनके कामयाब होंगे वो?
नहीं नहीं, खैर गिरफ्तारी तो नहीं, और वैसे हम चाह रहे हैं अगर गिरफ्तार हो तो फिर अच्छा है, थोड़ा सा हिंदू और जागे। हम शिव के ही भक्त हैं, भोला रूप भी हमारा है और तांडव का रूप भी हमारा ही है, ठीक है। और हाँ, अपनी संपत्ति को लेने के लिए, अपने देश को बचाने के लिए, अपने धर्म को बचाने के लिए, अपनी बहू बेटियों को बचाने के लिए अगर युद्ध करना पड़े तो युद्ध करना सही है।
Suresh Chavhanke जी के लिए कोई मैसेज देना चाहेंगे क्या?
सर आप, सुरेश सर, आप बिल्कुल भी चिंता ना करें और ना ही आपको किसी चीज़ की डर की बात सोचने की ज़रूरत है।
हमारे देश में ऐसे बहुत से वीर पुरुष रहे हैं जिन्होंने अपनी प्राण की आहुति दे दी है भगवा रंग के लिए, इस हिंदू स्वराज्य के लिए और इसे अखंड बनाने के लिए और हिन्दू राष्ट्र की प्रतिज्ञा लेते हुए। अब हमें खुशी मिल रही है कि हमारा देश फिर से उन सब वीर गाथाओं को पढ़ेगा। हमारे देश में ऐसी वीर गाथाएं पढ़ी जाएंगी जो आपके जरिए होंगी। आप अकेले नहीं हैं, हमारे जैसी लड़कियां आपके साथ हैं और जो साथ नहीं है उसे हम साथ करेंगे। बस, जय श्री राम।
बहुत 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 धन्यवाद।